हेलो स्टूडेंट्स, प्रश्नावली 9.1 का क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। उसको करने से पहले हमने ये जो रूल किए थे इससे पहले वाली वीडियो में भी डिस्कस किए हैं कि लंब बटे कर्ण साइन, आधार बटे कर्ण कोस, लंब बटे आधार टेन होता है। ठीक है, ऐसे ही जो ये वैल्यूज हैं 30, 45, 60 पर साइन कोस टेन की, ये हमारी इस चैप्टर में यूज होती हैं, तो इनको अच्छे से याद रखना है। अब क्वेश्चन नंबर 5 जो है उसमें है भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर, भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। तो अगर हम यहाँ ये भूमि ले लें, ठीक है, देखो ये है क्वेश्चन, अगर भूमि से एक बिंदु से 60 मीटर की ऊंचाई पर, देखो पतंग यहाँ पे उड़ रही है, ये भूमि है तो पतंग तो थोड़ी सी ऐसे उड़ती है, राइट, और भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पे उड़ रही है, तो ये जो ऊंचाई ले लें ये है 60 मीटर, इसकी ऊंचाई पर पतंग उड़ रही है। यहाँ पे पतंग है, पतंग से लगी डोरी अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बांध दिया गया है, इस डोरी को बांध दिया गया है, ठीक है, वैसे तो किसी ने पकड़ रखा होता है, लेकिन यहाँ पे बोला है पतंग में लगी डोरी को अस्थायी रूप से भूमि के इस बिंदु से बांध दिया गया है। भूमि के साथ डोरी का जो झुकाव है ये है 60 डिग्री, 60 डिग्री का झुकाव है। यह मानकर कि डोरी में कोई ढील नहीं है, ये जो डोरी है बिल्कुल स्ट्रेट है, ढील नहीं है। डोरी की लंबाई यानी ये लंबाई हमें ज्ञात करनी है, डोरी की लंबाई हमें ज्ञात करनी है। तो हम इसका नाम त्रिभुज का ए बी सी दे देंगे, ठीक है, तो ऐसे हमारा त्रिभुज बन जाएगा। तो माना ए, तो हम मान लेते हैं, माना ए पतंग की स्थिति जिसकी डोरी का दूसरा छोर बिंदु सी पर बंधा हुआ है। माना जो ए है, माना ए पतंग की स्थिति जिसका डोरी का दूसरा छोर सी पर बंधा है और पतंग की ऊंचाई कितनी है ए बी 60 मीटर के बराबर। बस आपको यहाँ पे यही लेना है कि ए बी 60 मीटर है और कोण सी क्या है 60 डिग्री। अब ले लेंगे हम समकोण त्रिभुज ए बी सी। समकोण त्रिभुज ए बी सी के अंदर आप देखो हमें एक तो ये लंब, ये लंब है और ये कर्ण, लंब और कर्ण यूज हो रहे हैं ना, आधार का कोई वो नहीं है। तो लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है साइन, लंब बटे कर्ण होता है साइन, साइन के साथ कोण दिया हुआ है 60, तो साइन 60। अब लंब को लिख लेंगे, लंब है क्या, ए बी है, और कर्ण क्या है, ए सी है, ए बी बटे ए सी आ जाएगा साइन 60। ए बी जो है 60 दिया हुआ है हमें, ए सी की लंबाई निकालनी है तो ए सी नीचे लिख दो, ये है वर्गमूल तीन बटे दो, दो इधर जाके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, साठ गुना में दो हो जाएगा और ए सी की इधर गुना हो जाएगी, ए सी गुना वर्गमूल तीन, राइट। साठ गुना में दो एक सौ बीस और वर्गमूल तीन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। एक सौ बीस बटे वर्गमूल तीन आ जाएगा। और हर में वर्गमूल तीन आ गया तो हमें क्या करना पड़ेगा, परिमेयकरण करेंगे। ए सी क्या आ जाएगा, एक सौ बीस बटे वर्गमूल तीन है, तो यहाँ पे वर्गमूल तीन ऊपर नीचे गुना करेंगे, जो आ जाएगा एक सौ बीस वर्गमूल तीन, वर्गमूल तीन गुना वर्गमूल तीन, तीन, तीन से इसको काट लेंगे चालीस, तीन चौके बारह, जीरो, जीरो है तो जीरो आ गया, चालीस वर्गमूल तीन मीटर ए सी की लंबाई आ गई ए सी। यही तो हमें निकालनी थी पतंग की, ये डोर की लंबाई, तो डोरी की लंबाई लिख देंगे हम चालीस वर्गमूल तीन मीटर। तो ये है आपका आंसर। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर पाँच। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः के अंदर एक पॉइंट पाँच मीटर लंबा एक लड़का तीस मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। एक पॉइंट पाँच मीटर लंबा एक लड़का, अगर हम एसी को एक पॉइंट पाँच मीटर लंबा लड़का ले लें, ठीक है, ये तीस मीटर ऊंचा भवन है, तो अगर बीई को भवन ले रहे हैं तो बीई हमने क्या ले लिया, तो इस पूरे बीई की लंबाई कितनी ले ली, तीस मीटर। एक लड़का तीस मीटर ऊंचे भवन से कुछ दूरी पे, अब ये एसी लड़का है, ये बीई एक भवन है, इससे ये कुछ दूरी पर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है, जब ये भवन से की तरफ जा रहा है, ठीक है, तो उसकी आंख से, तो बच्चे की आंख, लड़के की आंख से जो है भवन के शिखर का उन्नयन कोण, तो शिखर ये है, शिखर के का उन्नयन कोण, उन्नयन कोण क्या होता है ये, ठीक है, उन्नयन कोण कितना है, तीस डिग्री। पहले तीस है, लेकिन जब वो वहां चल के जाता है, यहाँ से देखो लड़का इधर से ऐसे चल के यहाँ गया तो कितना हो गया, साठ डिग्री हो जाता है। बताइए कि वह भवन की ओर कितनी दूरी चल के गया है। पहले लड़का यहाँ था, फिर वो यहाँ चल के यहाँ चला गया, तो ये दूरी यानी सी एफ दूरी जो एक्स माननी है, मान रखी है यहाँ पे, तो इस दूरी को हमने ज्ञात करना है, सी एफ दूरी को। एक पॉइंट पाँच मीटर लंबा एक लड़का तीस मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की तरफ जा रहा है तो उसकी आंख से, उसकी आंख से देखना है, उसकी आंख तो से जो भवन के शिखर का उन्नयन कोण पहले जो तीस था वो जब वो चल के जाता है तो वो साठ डिग्री हो जाता है। बताइए कि वह भवन से कितनी दूरी तक चल के गया, यानी ये एक्स दूरी निकालनी है। तो माना एसी लड़का है और एसी जो है एक पॉइंट पाँच मीटर लड़के की ऊंचाई दी हुई है, जो तीस मीटर ऊंचे बीई भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। कौन सी तीस और कौन एफ क्या दिया हुआ है साठ। हम यहाँ पे वो सब कुछ लिख लेते हैं जो हमें दिया है।
अब ई बी पूरा कितना दिया हुआ है? तीस मीटर। लेकिन उसकी आंख से उन्नयन कोण है, यानी यहाँ से उन्नयन कोण है, तो हमने क्या निकालनी है, ये ईडी चाहिए ना हमें, ईडी लंब बन जाएगा ना, तो ईडी हमें निकालना है। अगर 1.5 मीटर लंबा लड़का है तो 1.5 लंबाई यहाँ 30 में से हम घटा देंगे, 30 में से 1.5 घटा देंगे। देखो पूरा ई बी कितना है 30, और हमें निकालना है ईडी, ये निकालना है ईडी। तो ये 1.5 अगर हम 30 में से घटा दें तो आ जाएगा 30 में से 1.5 घटाने पे 28.5। तो 30 में से 1.5 कैसे घटाते हैं, पॉइंट तीस पॉइंट जीरो ले लेंगे, जितने भी पॉइंट के बाद अक्षर हैं तीस पॉइंट वो ले लेंगे, फिर आप नॉर्मली घटा लो। जीरो में से पाँच गया पाँच, नौ में से गया आठ, ये बन गए अट्ठाईस पॉइंट पाँच, अट्ठाईस पॉइंट पाँच मीटर, राइट। अब मान लो सी एफ हम एक्स मान लेते हैं और डी एफ एफ डी जो है वाई मान लेते हैं क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए कि बार बार हमें सी एफ ना लिखना पड़े, एफ डी ना लिखना पड़े बस। अब सबसे पहले हम देखो समकोण त्रिभुज कौन सा बन रहा है, एक तो बन रहा है E D F. E D F के अंदर हमें या तो देखो हमें क्योंकि ये दूरी निकालनी है, ठीक है, तो या तो हमें आधार से काम है या लंब से, इसमें कर्ण से कोई काम नहीं है। तो लंब बटे आधार का फार्मूला बहुत अच्छे से याद कर लो। लंब बटे आधार का फॉर्मूला क्या होता है, टेन, क्योंकि मोस्टली सभी क्वेश्चन में यही फॉर्मूला यूज होता है आपका। तो क्या बन जाएगा, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार क्या हो जाता है, टेन बन जाता है, ठीक है। तो टेन का फॉर्मूला लगेगा। तो लंब कितना है, लंब है इसमें डी ई, डी ई और आधार है डी एफ, डी ई बटे डी एफ बराबर में टेंजेंट, देखो इस त्रिभुज में कोण लगा हुआ है साठ का, तो साठ लग देंगे। टेंजेंट साठ की वैल्यू लर्न हो गई होगी। टेंजेंट साठ की क्या वैल्यू होती है, टेंजेंट साठ की वर्गमूल तीन बटे एक, बहुत बार यूज होगी आपको, तो वर्गमूल तीन बटे एक। अब इसको सोल्व कर लेंगे। डी ई कितना आ, हमने निकाल लिया था अट्ठाईस पॉइंट पाँच, डी ई अट्ठाईस पॉइंट पाँच, डी एफ हमने लिया हुआ है वाई, शॉर्ट लिखने के लिए ये है वर्गमूल तीन। तो क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई की गुना यहाँ हो जाएगी वाई और वर्गमूल तीन की इधर हो जाएगी, ठीक है। तो अट्ठाईस पॉइंट पाँच बटे वर्गमूल तीन आ जाएगा, ठीक है। या आप इसका थोड़ा लंबा स्टेप भी बना सकते हैं कि अट्ठाईस पॉइंट पाँच यहाँ पे है और इधर y की इस तरह गुना हुई वर्गमूल तीन y, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अट्ठाईस पॉइंट पाँच बटे वर्गमूल तीन, बटे में आ जाएगा, इसके बाई में आ जाएगा अट्ठाईस पॉइंट पाँच बाई वर्गमूल तीन, राइट। अब ये बाई में हर के अंदर क्या आ गया, वर्गमूल तीन, हर में वर्गमूल तीन आ गया, तो हम क्या करेंगे, इसको इसका परिमेयकरण कर लेंगे तो वो आ जाएगा वर्गमूल तीन बटे वर्गमूल तीन करेंगे, ठीक है। परिमेयकरण करने के लिए अट्ठाईस पॉइंट पाँच वर्गमूल तीन हो जाएगा, वर्गमूल तीन को वर्गमूल तीन से गुना करेंगे तीन आ जाएगा। तीन से अट्ठाईस पॉइंट पाँच को काटेंगे तो तीन नौ पे जाएगा, तीन में सताइस, ठीक है, और एक आएगा, अट्ठाईस में सताइस घटा एक, आ, और पॉइंट है तो पॉइंट लगा दो, पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, ठीक है। अगर ऐसे दिक्कत आती है तो आप ऐसे भाग भी कर सकते हैं पूरा। अट्ठाईस पॉइंट पाँच है तो पॉइंट अभी यहाँ पे है और इसको हमने तीन से भाग किया, तीन में सताइस, आठ में सात गया एक, ऊपर से उतारा पाँच, पॉइंट भी है तो पॉइंट वाल इसके बाद लग जाएगा, तीन पंजे पंद्रह, तो ये आ जाएगा इसको सोल्व करके नौ पॉइंट पाँच, नौ पॉइंट पाँच। वाई की, वाई कितना आ गया, नौ पॉइंट पाँच आ गया सोल्व करके, ठीक है। अब क्या करना है उसके बाद समकोण त्रिभुज, अब एक और समकोण त्रिभुज बन रहा है, वो बन रहा है E D C, E D C, ठीक है। हमें ये वाला समकोण त्रिभुज नहीं लेना है, ये आप कई बच्चे सोचते हैं ये भी एक त्रिभुज बन रहा है, लेकिन इसमें समकोण तो कहीं नहीं है ना, नब्बे डिग्री का कोण नहीं है, तो हम ये लेंगे, ये कौन सा लेंगे, ई डी सी। और जब भी हम लेते हैं जहाँ पे कोण बना होता है समकोण, वो बीच में लिखते हैं। यहाँ पे भी देखो डी बीच में लिया था, ई डी एफ लिया था, अब हम ई डी सी लिख रहे हैं। ई डी सी के अंदर भी देखो लंब का काम है और किसका काम है, आधार का, ठीक है, लंब बटे आधार, ताकि एक्स निकल जाए, इसलिए लंब बटे आधार लेंगे, इसमें भी लंब बटे आधार, लंब बटे आधार का क्या फार्मूला होता है, टेन, ठीक है। तो लंब कितना है इसमें, अगर हम क्वेश्चन में देखें तो लंब है डी ई, डी ई बटे में आ जाएगा डी सी, लंब आधार डी सी, डी ई बटे डी सी, टेंजेंट तीस, टेंजेंट तीस, टेंजेंट तीस की वैल्यू क्या होती है, एक बटे वर्गमूल तीन। डी ई कितना दिया है हमने, अट्ठाईस पॉइंट पाँच, और डी सी, डी सी क्या है, डी सी आप यहाँ पे एक्स प्लस वाई सीधा भी लिख सकते हो, वैसे डी एफ प्लस में सी एफ लिख के फिर एक्स प्लस वाई भी लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे वाई प्लस एक्स या एक्स प्लस वाई। अब यहाँ पे इस क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो ये, ये वर्गमूल तीन उधर जाके गुना हो गया, अट्ठाईस पॉइंट पाँच को वर्गमूल तीन से गुना करेंगे, अट्ठाईस पॉइंट पाँच वर्गमूल तीन, और y plus x को वन से गुना करेंगे, y plus x. अब y की जो वैल्यू है, y की वैल्यू क्या आई थी, नाइन पॉइंट पाँच वर्गमूल तीन, y की जगह हम वो रख देंगे, इसका नाम एक दिया था और हम लिख देंगे एक से, y की वैल्यू रख देंगे नाइन पॉइंट पाँच वर्गमूल तीन, ठीक है। और अब इधर लेके जाएंगे, अट्ठाईस पॉइंट पाँच में से नौ पॉइंट पाँच घटाएंगे, ठीक है। ये इधर नौ, नौ पॉइंट पाँच उधर ले गए तो इधर x बचेगा, अट्ठाईस पॉइंट पाँच वर्गमूल तीन में से घटाएंगे नौ पॉइंट पाँच, पॉइंट से पॉइंट मिलाना होता है जब हम घटाते हैं वर्गमूल तीन, ठीक है। तो ये वर्गमूल तीन, वर्गमूल तीन तो सबके साथ लग ही जाएगा, पाँच में से पाँच गया जीरो, अठारह में से तो ये बन जाएगा उन्नीस पॉइंट जीरो वर्गमूल तीन, और उसको हम क्या लिख सकते हैं, पॉइंट जीरो ना लिख के उन्नीस पॉइंट उन्नीस वर्गमूल तीन मीटर ये आ जाएगी जो बच्चे ने दूरी तय की है, तय की गई दूरी लड़के द्वारा, आप लास्ट में लिख देंगे लड़के द्वारा तय की गई दूरी बराबर में कितनी आ गई है, उन्नीस वर्गमूल तीन, उन्नीस वर्गमूल तीन मीटर। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट्स कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आप मेरे साथ टेंथ का फुल सिलेबस कर पाएंगे।